दोस्तों, भोले भंडारी, आज दिनांक 21 मार्च 2020 सुबह के कोई तीन बजे हैं। दस दिन, यानी लगभग आठ लाख चौंसठ हज़ार पल, सेकंड्स। जल्दी करो, मेरे साथ प्रार्थना पर बैठ जाओ, मेरा श्रीयंत्र ले लो, रख लो, यानी मेरी सुन लो। आप लोग कहेंगे कि भाई ये क्या कहता रहता है आदमी, इसकी कोई सुने नहीं सुने, लेकिन ये कहता रहता है। हाँ, यह सारा संसार सुनने को बैठा है, ये सारा संसार तुम्हारी तरफ ध्यान देने को बैठा है, लेकिन आप लोगों के पास, हमारे पास कुछ हो तो सही। यह संसार तो क्या, संसार का निर्माता परमपिता परमेश्वर तुम्हारी सेवा में बैठा है कि उसके बच्चे कुछ करें तो सही। ऐसे ही जैसे किसी बच्चे बच्चे को कोई पापा पढ़ने को भेजता है और वो उसकी सारी आवश्यकता पूरा करता है, कुछ बच्चा करके तो दिखाए। हाँ, मैं आज क्या कहना चाह रहा हूँ, जल्दी करो, और कुछ नहीं हो तो मेरे साथ प्रार्थना पर बैठ जाओ। अपने अपने घरों में बैठा बैठ जाओ, मैं अपने घर में बैठा हूँ। देखो, ये मानसिक रोगियों का झुंड बढ़ा चला आ रहा है। ये सारे मानसिक रोगी हुआ हुआ कर रहे हैं। और दिक्कत तो यह है कि इन मानसिक रोग रोगियों का शरीर हाथी जैसा है, हाथियों जैसा। और इन मानसिक हाथियों ने शराब और पी रखी है, और शराब भी कई तरह की पी रखी है। ये लिक्विड शराब के अलावा धन की शराब, सत्ता की शराब, जन समर्थन की शराब पी रखी है। ये चिंगाड़ रहे हैं, इनके हाथों में एक ए के फोर्टी सेवन है, इनके हाथों में बम है। और यही नहीं, इनके समर्थकों के हाथों में सब कुछ है। इनके इशारे पर फौज है, पुलिस है। इनके इशारे पर हजारों लाखों हजारों लाखों अंधे लोग हैं जो तुम पर टूट पड़ सकते हैं।
ये मानसिक रोगी हैं, इनका हाथी जैसा शरीर है, इन्होंने सचमुच में शराब पी रखी है। उसके अलावा धन की शराब, सत्ता की शराब और कई तरह की शराब का नशा इन पर है। इनके हाथों में बम है, ए के फोर्टी सेवन है। इनके हुक्म पर फौज और मिलिट्री मिलिट्री और पुलिस खड़ी है। संघर्ष करो, प्रार्थना करो, बाहर आ जाओ और मेरी सुन लो। इतिहास में या प्रागैतिहासिक काल में जो नंगा नाच हुआ, जो कोई जनसंहार हुआ, जो जीवों के साथ भयानकता हुई, वो आज क्यों नहीं हो सकती? क्या किसी ने सोचा था कि एक आदमी हिटलर साठ लाख लोगों को भून कर रख देगा? क्या किसी ने सोचा था कि उन्नीस सौ सैंतालीस में 10 से 20 लाख लोग भयानक तरीके से मार दिए जाएँगे? कहाँ गई उस तथाकथित महात्मा की अहिंसा? ये हुआ करती भीड़ देखो। अभी कल परसों की बात है, दिल्ली में, गोधरा में या उन्नीस सौ चौरासी में, जब कल को ये हो सकता था तो आज को क्यों नहीं हो सकता? उसका बड़ा रूप क्यों नहीं हो सकता? हो जाएगा यदि आप लोग नहीं चाहते तो। हमने बहुत से लोग सुने, बड़ा बच्चे लोग बड़ा अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, ये देखकर मुझे बड़ी खुशी है। लेकिन आप मेरी भी सुन लो, इसका पूरा फार्मूला मेरे पास ही है। ये उस अल्लाह ताला के उस परमपिता परमेश्वर की मेहरबानी उसने मुझे दिए और मैं ये कह रहा हूँ। देखो, आप कहेंगे ये कोई ड्रामेबाज हो सकता है या कोई ये फेम लेने के लिए हो सकता है। मैं यहाँ स्पष्ट कर दूँ कि मैं एक आदमी हूँ। आदमियों में जो जो सभी गुण अवगुण दोष होते होते हैं वो मुझमें भी हो सकते हैं। फेम की इच्छा मुझमें भी हो सकती है, कोई अवगुण मुझमें भी हो सकता है, लेकिन मेरे पास मेरे पास सचमुच में एक अद्भुत प्रार्थना है। जल्दी ले लो। मैं बताता रहता हूँ कि चार पांच पॉइंट वाला कौन सा है जो मैंने कल भी बता, बताया फार्मूला, उसको करो, सफलता मिलेगी। फिर मत कहना मैंने बताया नहीं। ये सिर्फ जादू वाला ही फार्मूला नहीं, ये काम करने वाला फार्मूला है। आप करोगे तो मिलेगा।
जल्दी मेरे साथ प्रार्थना पर बैठो। मेरे साथ नहीं बैठ सकते, अपने अपने घरों में बैठो। मेरा श्रीयंत्र रख लो। इसका मतलब है कि मेरी सुन लो। मेरे श्रीयंत्र मेरी फेसबुक अकाउंट, यूट्यूब अकाउंट से ले लो। ये लोग ये लोग भारत में कुछ का कुछ करने का इरादा रखते हैं, लेकिन इनको सफल होने नहीं दिया जाएगा। यदि कुछ लोग भी मेरे साथ आए, ये लोग भयानक मुँह की खाएँगे और बाद में तो बाद में तो सिर ऊँचा नहीं करेंगे। बहुत सी माने बातें मैंने बोल दी है। मैं श्रीयंत्र हूँ, मैं ईश्वर पुत्र हूँ, मुझे भारत में कुछ करना है और मैं करने के लिए आया हूँ। इन शब्दों को ये मत सोचना कि ये कहने वाला मंगल षड्यंत्र है। ये षड्यंत्र जो बोलता है उसको मैं बोल रहा हूँ। अदृश्य शक्तियाँ इस संसार में होती हैं। ये संसार कोई ऐसे ही मटेरियल फोर्सेस से नहीं चलता चल रहा। आपने उनको देखा नहीं देखा, इसमें मैं क्या करूँ और कोई क्या करे, लेकिन वो सत्ता, परम सत्ता सब में समाई हुई है। वो आपको कुछ करने देती है और खुद भी करती है। जैसे एक पिता अपने बच्चे को कुछ करते हुए नया देखता है, खुद कंट्रोल भी करता जाता है। जल्दी करो, ये पागल लोग यहाँ पर तबाही मचाने के लिए बैठे हैं। और ये सुप्रीम कोर्ट, जिनके जजों को मैं पहले ही दल्ला कह चुका हूँ, चाहे डर डर के सही, मैंने मेरे सोशल मीडिया अकाउंट पर बोला है, ये दल्ले, आज तो वो दल्ले, आज तो वो दल्ले खुल्लम खुल्ला आगे देखो, देखो ये चीफ जस्टिस क्या, अब मुझे तुम, अब मुझे तुम राज्यसभा का सदस्य बना दो। हाँ बन लो भाई, बन लो, मौज करो भाई, मौज करो। उस लड़की के साथ भी छेड़खानी करो और फिर, फिर अपना ही खुद ही फैसला दे लो। तुम औरों के आका हो और तुम्हारे आका ये हैं, लेकिन देखो उस परमपिता परमेश्वर की क्या न्याय आती है। लोग कहाँ जाएँगे? ये तो यही बात हुई कि किसी दुल्हन को कोई बंदा शादी करके लाता है और वही उसको बेच दे। अरे ये लोग किसके गले लग के रोएँगे? हरामजादो, देखना परमात्मा प्रत्यक्ष अपना काम करेगा।
जल्दी करो। और भी कुछ नहीं हो तो अपने अपने घरों पर प्रार्थना पर बैठो, मैं भी बैठा हुआ हूँ, सिर्फ दस दिन बचे हैं। जहाँ कहीं भी मेरा षड्यंत्र है, ओरिजिनल मेरा षड्यंत्र रख लो। मैं दिवाकरी अलवर से मंगल बोल रहा हूँ। मुझे हेजिटेशन सी होती है कि मैं ऐसा क्यों क्यों उद्घोषित करूं। परमात्मा परमात्मा की इच्छा है तो मैं क्या करूं। आज इतना ही। जय हिंद, जय भारत। ये सब आप लोगों को बचाने के लिए, आपको आपको सही दिशा में ले जाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।